दोस्तों कि आप iOS के काफी बड़े वाले फैन हो, आप अपने फोन में iOS के theme यूज़ करते हो, launcher यूज़ करते हो, icons यूज़ करते हो, लेकिन सारे चीज़ यूज़ करने के बाद भी आपके फोन में एक चीज़ missing रहता है, iOS का वो है notification style, क्योंकि आपको Apple के फोन में जिस तरीक जैसे कि आप देख सकते हो, कुछ इस तरीके का आप अपने किसी भी Android phone में कैसे notification पास सकते हो, जो कि एकदम iOS 13 का notification पैनल, notification style है, तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए इस वीडियो को लाज तक देखते रहिए, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिधारत, और आप देख रहे ह तो प्रोसेस काफी सिंपल है, इसके लिए आपको एक एप की requirement पड़ेगी, जिसका नाम है, जिसका लिंक वीडियो के description में आपको मिल जाएगा, और जो की play store पे अविलेबल भी है, आप डिरेक्ली नाम सर्च करके भी download वहां से कर सकते हो, तो इसको आपको first time open करना है, open करन तो लूडिंग होने के बाद से यहां पर कुछ इस तरह लिख के आएगा, कि you should be enabled to apps that can appear on top in apps, तो यहां पर आपको setting पर tap करना है, और setting पर tap करने के बाद से यहां पर allow display over other apps को यहां पर enable कर देना है, फिर आप जब back आओगे तो यहां पर आएगा you should be enabled to notification, access in locks, screen and security, setting पर tap कर और यहां पर आपको age mask वाले application को यहां पर enable करके लाओ कर देना है, फिर आप back आओगे तो यहां पर आएगा you should be enabled to age mask in accessibility, फिर setting पर आपको tap करना है, more downloaded service पर tap करके age mask को यहां पर accessibility यहां पर इसका enable कर देना है, तो यहां पर तीन permission granted जब आप कर लोगे तो यह अच्छे से open हो जाएगा जैसे accessibility, apps और notification वाला यहां पर तीनो permission आपने इसके granted कर दिये, अब आपको कुछ नहीं touch करना है, यहां पर एक छोटा सा यहां पर एक line मिल जाएगा इस पर आपको tap करना है, यहां पर कुछी तरीके कहा जाएगा decorate with your favorite color, यहां पर आप अपने जो notification style उसको customize कर सकते यहां पर आप नीची आओगे, यहां पर आप देख सकते हो कि जैसे इसमें आपको बहुत सारे option मिल जाएगे, रिपर style, card style, big icon style, bookmark style, samsung message style, apple message style, super slim, तो इसमें आप 1 UI की तरह भी आप notification पा सकते हो, अगर आप उसको enable करोगे, ने तो अगर आपको iOS 13 वाला चाहिए तो आप इसको enable करके directly iOS 13 वाला यहां पर कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको iOS के एक दम style notification देखने को मिल जाएगा, यहां पर repair style enable होगा, इसको आपको यहां पर आपको नीची आ जाना है, तो यहां पर आपको एक option म enable है या नहीं, अगर नहीं enable होगा तो आप इसको enable कर लेना, क्योंकि अगर यह enable नहीं रहेगा, तो आपका system का भी notification आएगा, और इस application का भी notification आएगा, जो काफी mismatch हो जाएगा, जो अच्छा से look नहीं लगेगा, तो इसलिए आप इसको disable कर देना, उसके बास यहां पर आप आप इस पर अपने phone पर message करनों किसी दूसरे phone से, जैसे कि मैं यहां पर अपने दूसरे phone से message send करता हूँ, यहां पर message send होते हैं, यहां पर अभी आप देख सकते हो, अपने मेरे home screen पे, तो यहां पर आपको एगदाम iOS की तरह यहां पर notification रिसीब हुआ, यानि जो message मैंने किय हुआ तो कुछ इस तरीके का, यहां पर आपके home screen पे देखने को मिल गया, तो यह ऐसा नहीं कि बस message में ही work करेगा, अगर आप WhatsApp पे message send करते हो, जैसे कि मैं WhatsApp का भी example दिखा देता हूँ, तो अब मैं यहां पर अपने WhatsApp पे दूसरे phone से message send, और यहां पर message send होते हैं, यहां पर करते हो सारे जितने भी notification आते हैं, वो उनके लिए अच्छे से work करेगा, और मैंने जो setting बताया थी कि आप system वाल notification को block कर देना, तभी अच्छे स work करेगा, जैसे कि आपने देखा मैं जब भी message send कर रहा था, तो कोई system वाल नहीं आ रहा था, और उसके बास से notification में भी अगर आ आ जाया, तो यह work करना बंद कर देगा, तो उनके लिए मैं यहाँ पे एक solution बता देता हूँ, आपको करना क्या है, आपको age mask के app info में चले जाना है, और app info में आने के बास से, आपको यहाँ पे सबसे पहले auto start वाले permission को यहाँ पे enable कर देना है, यहाँ पे दोनों option को आपको example के तौर पर अगर मैं यहाँ पे इसको recent से clear कर दूँ, अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे recent में यह app open नहीं है, उसके बावजूद में आप दूसरे phone से अपने यहाँ पे कुछ message send करता हूँ इस phone पे, तो जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पे recent में यह app open ना होने के बावजूद भी यहाँ पे आप देख सकते हो, उपर यहाँ पे आपको एकदम iOS वाला notification देखने को मिल जा रहा है, यानि अगर आपका यह app recent से clear करने पे work नहीं करता है, तो मैंने उसका भी solution बता दिया है, आप auto start वाले permission को enable कर देना, और उसके बाद से जो battery saver है, restriction पे कर देना, उसके बाद आप recent से clear भी कर दोगे, तो यह automatic यह application background में work भी करता रहेगा, अगर आप उसे recent से clear भी कर देते हो, तो है hope ए चोटी सी trick आपको पसंद आई होगी, है hope ए वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को like कीज यह वीडियो कैसी लगी comment पर जरूर बताएगा, और यह वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ share कीजिएगा, जो iOS के काफी बड़े वाले fan है, और अपने phone में iOS का theme यूज करते हैं, launcher यूज करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनको iOS का notification नोटिफिकेशन नहीं मिल पा सादे से नहींaya मिल पार में सादे ह खार नहीं मिल पावज। अपने हैं, लेकिनो क晚 pitch येओं, लेकिनो principally for बावजूई